बाके बिहारी मन्देर में अब लगातार शरदालों के साथ हाथ से होते हुए नजर आ रहे हैं फ्रेशाशन और मंदिद्र प्रवंदन के दौरा लगातार ये कोशिश की जा रही है कि शरदालों को मंदेर परीसर में किसी भी तरह की समस्या का सा मनार ना करना पड़े लेकिन ऐसे होता हुआ नजर नहीं हा रहा कर एक बार फिर से एक महिला श्रधालों की तब याड बाके बिहारी मंदर परीसर में कराब हो गई महिला के पती ने बाके बिहारी मंदर प्रबंदन के गाड़ों पर जम कर आरोप लगाए जक प्रसिद्ध ठाकुर्बां के बिहारी मंदिर में शर्धालों की सुविदा और सुरक्षा के लिए जिला प्रशार्शन एवं मंदिर पबंधन द्वारा की जा रही विवस्ताएं फेल ही नजर आ रही है मंदिर परीसर में एवं बाहर गलियों में भीड के दवाब के चलते आए दिन शर्धालों की तवियत बिगड़ने के मामले सामने आ रही है रविवार को भी एक शर्धालों महिला की हालत बिगड़ गई यह महिला महोली रोर मत्रा निवासी विनीता देवी है जो अपने पती सुबो शर्मा तीन वश्य पुत्र एवं भतीजी के साथ ठाकुर्बा के भी हारी मंदिर के दर्शन करने के लिए आई थी मंदिर में आरती दर्शन के समय भीर के दवाब के कारण विनीता देवी अपने पती से बिछड़ गई गेट नमबर एक पर आते समय विनीता की तवियत अचानक बिगड़ गई उनकी इस हालत को देख वहां तैनाद पलिस कर्मी सुरक्षा गार्ड और स्वास्ते कर्मी उन्हें गेट नमबर एक के पास चबूतरे पर ले गए जहां जिला स्वास्ते विवाग दौरा तैनाद डॉक्टर ने उनका उप्चार किया इसी दौरान पती सुबोश शर्मा भी उन्हें खोचते हुए पहुँच गए जहां सुबोश शर्मा ने अपनी पत्नी की इस हालत के लिए मंदिरों के गार्ड को जिम्यदार ठराया वहीं पत्नी की हालत में सुदार होने पर उन्हें अपने साथ ले गए अमेतागरवाल मत्रा समाचार 24 शर्मा है सुबोश शर्मा जी कहा से आया है मैं महुली रोड मत्रा से आया हुआ अच्छा और कौन था आपके साथ यह बच्चा है मेरी वाइप है वो इस प्रेचर पर यह बतीजी है अच्छा पत्नी का क्या कराम है विनीता देवी क्या हुआ था पत्नी को तब इसकी एककम से बिगड़ी मैंने का मुझे अधर से निकल जाने तो गेट किसे आहा था आपने यह गाड जो फटे पे पेल नमबर पर मूँछ ल इसको बाहर कर दिया उसको और मेरी वाइप को बाहर कर दिया उसको फोन भी नहीं डूनता हूँ आया हूं उजर से और यह पड़ी हुई है मैं वहां दून रहा हूं हाँ और गाड ने निकल लिए मैं इतनावसा मिजे बाहर जबाए अर्चो उसके सब मारते इसकी ज़िए उसकी ज़िए लिए